हेलो एवरीवन। तो ASHTANGA HRIDAYA में अपन सिक्स चैप्टर देख रहे थे, ठीक है। थोड़ा सा ये लॉन्ग चैप्टर है, इसी वजह से इसके अपन लोगों को तीन पार्ट करने पड़ेंगे, ठीक है। तो ये जो है सेकंड पार्ट है, इसके बाद में एक फाइनल पार्ट आपका आएगा, ठीक है। तो अपन लोगों ने लास्ट क्लास में अपन लोग जो है अ, कृतान्य कल्पना के विषय में बात कर रहे थे। जैसे मैंने बताया था कि मंडपेय विलेपी यवागु ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। जैसे कि अ, कोई भी डिसीज होता है उसमें आप क्या है हैवी भोजन नहीं कर सकते। जैसे अगर आपको कोई बोल दिया जाए जंक फूड वगैरह वो नहीं खा सकते हैं, ठीक है। तो क्या है उसके लिए आपको लाइट डाइट लेना पड़ता है, और लाइट डाइट के अंतर्गत मंड पेया विलेपी यवागु आता है, जो कृतान्य वर्ग के द्रव्य है। लास्ट क्लास में हमने पेया वगैरह के विषय में बात कर लिया था। इस क्लास में हम लोग बनाए बात करेंगे विलेपी बनाने की विधि के विषय में। तो विलेपी किस प्रकार से बनाया जाता है, तो विलेपी बनाने की विधि में बोला गया है कि आहार द्रव्य से चार गुना जल में पकाएँगे, ठीक है। तो कितना पकाएँगे, आहार द्रव्य से चार गुना जल में पकाएँगे। जी, जैसे मान के चलो मैंने एक बर्तन लिया, ठीक है, इसमें कितना है आहार द्रव्य जितना लिया, मान के चलो एक ग्राम लिया, तो इसका फोर गुना अपन क्या है इसमें वाटर ऐड करेंगे और उसमें पकाना है। जब गाढ़ा, ठीक है, मतलब कॉन्सेंट्रेटेड द्रव्य, द्रव्य मतलब यहाँ पे ये बोला गया है द्रव्य यानी कि लिक्विड जो है वो हो जाता है, बन जाता है, तो उसे ही अपन क्या बोलेंगे, विलेपी कहेंगे, ठीक है। तो ये क्या है आपका विलेपी बनाने की विधि बताया गया है। फिर विलेपी की क्वालिटीज क्या क्या होती है, गुण क्या क्या होती है, तो संग्राही होती है, ठीक है, मतलब एक प्रकार का डाइजेशन से रिलेटेड काम करेगा। साथ ही साथ ये बोला गया है कि हृदय के लिए हितकर होती है, तो हृदय के लिए बेनिफिशियल रहेगा, पथ्य बताया गया है। साथ ही साथ तृष्णा नाशक होता है, मतलब जो प्यास बहुत ज्यादा एक्सेसिव थर्स्ट लगता है वो नष्ट हो जाएगा अगर आप विलेपी का पान करते हो तो। जठराग्निवर्धक होता है, मतलब डाइजेस्टिव फायर को बढ़ाएगा। इसके अलावा तृण वाले रोगियों में, नेत्र रोगियों में, ठीक है, तो ये यहाँ पे तृष्णा वाले रोगियों में, ठीक है, और नेत्र रोगियों में ये यहाँ पे आपका बताया गया, थोड़ा सुधार लेना, ठीक है। नेत्र रोगियों में संशोधन से शुद्ध हुआ व्यक्तियों में, व्यक्तियों के लिए नित्य स्नेह पान करने वाले के लिए हितकर बताया गया। मतलब ऐसा है कि जो तृष्णा से युक्त व्यक्ति है, ठीक है, तृष्णा है, ठीक है, तृष्णा से युक्त व्यक्ति है, इसके अलावा जो नेत्र रोगों से पीड़ित व्यक्ति है, इस इसके अलावा जिसका संशोधन कर्म कराए हैं यानी कि पंचकर्म अपन करा चुके हैं उसके द्वारा उसकी शुद्धि हो चुकी है, तथा जो नित्य स्नेह का पान करते हैं, मतलब रोज जो है घृत वगैरह पीते हैं, ठीक है, तो ऐसे व्यक्तियों में ये जो विलेपी होता है ना वो बहुत बेनिफिशियल होता है, हितकारी होता है, ये यहाँ पे आपका बताया गया। फिर नेक्स्ट अपन बात करते हैं ओदन के गुण के विषय में। तो ओदन के विषय में क्या लिखा गया है ये अपन देखते हैं। तो ओदन के विषय में यहाँ पे आपका लिखा गया है कि जो आपका चित्रक हो गया, सुंठी हो गया, सुंठी मतलब जो आपका सोट होता है, ठीक है, जो अदरक है, ठीक है, जब सूख जाता है तो उसे अपन क्या बोलते हैं, सुंठी कहते हैं, सोट हो गया, मिर्च हो गया, ठीक है, मरीच हो गया आदि को उष्ण वीर्य है। इनका वीर्य कैसा होता है, ये तीखे होते हैं, ठीक है, उष्ण वीर्य वाले होते हैं, इसी वजह से जब आप खा के देखो, अदरक खा के देखो थोड़ा तीखा लगेगा, मिर्ची खा के देखो तीखा लगेगा, चित्रक भी क्या है, तिक्त रहता है। ये उष्णवीर्य वाले औषधि है। इसके क्वाथ में पकाए गए, मतलब इनका क्या लेंगे अपन लोग, क्वाथ लेंगे, ठीक है। इनको अपन लोग किसी, जैसे मान के चलो मैंने एक लिया बर्तन लिया, ठीक है, उसमें इन तीनों को डाल दिया। अब इसको क्या है, गर्म किया। गर्म करने के बाद में जो ऊपर का बच जाएगा या फिर जो पानी रहेगा उसको अपन क्या बोलेंगे, क्वाथ। तो इनके क्वाथ में पकाए गए जो भात होता है, तो इसके क्वाथ अपन लोगों ने लिया और इसमें क्या है अपन लोगों ने चावल ऐड करके उसको पकाया, तो जो भात बनेगा, ठीक है, वो, वो क्या होता है, लघु होता है। तथा भुने हुए चावल का जो भात होता है वो भी लघु होता है। साथ ही साथ आप क्या है, चावल को जब फ्राई करते हो तो भून देते हो, ठीक है, तो वो भी क्या होता है आपका लघु होता है, लाइट होता है, आसानी से डाइजेस्ट हो जाता है, ये यहाँ पे बताया गया। इसके विपरीत धोया ना गया, जो ठंडा हो गया हो तथा जो दूध व मांस रस में पकाया गया हो वह भात जो है वो गुरु होता है। मतलब ऐसा है कि जिसको अपन लोगों ने क्या है प्रॉपर वाटर से वॉश नहीं किया है, धोया नहीं है, या फिर वो क्या है खाना बनाने के बाद में वो ठंडा हो गया है, ठीक है, या फिर उसको क्या है किस प्रकार से बनाया गया है, दूध मिला करके, जैसे अपन लोग खीर को बनाते हैं उस प्रकार से बनाया गया है, या फिर मांस रस मिला करके बनाया गया है, तो वो जो होगा, वह जो भात होगा या उदन होगा वो क्या होगा, गुरु होगा, हैवी होगा, उसका डाइजेशन लेट से होगा। जबकि अपन लोग क्या है ये क्वाथ के साथ में जब बनाएंगे तो वो जो उदन बने रहेगा, भात बनेगा, वो लघु होगा, ठीक है, ये चीज यहाँ पे बोला गया। फिर यवागु के विषय में बात करते हैं, तो यवागु कैसे बनाया जाता है, तो एक अपन लोगों ने बर्तन लिया, ठीक है, अब इसमें क्या किया अपन लोगों ने, चावल ऐड कर दिया, ठीक है, चावल ऐड कर दिया, कितना, एक भाग, ठीक है। अब इसका छह गुना, छह भाग अपन लोगों ने इसमें वाटर ऐड कर दिया। वाटर ऐड करने के बाद में इसको अपन लोगों ने क्या है स्टोव के ऊपर गर्म किया। गर्म करने के बाद में जब जल डालने के बाद में जब भात बन जाता है, यानी कि गाढ़ा द्रव्य बनता है, उसे ही अपन क्या बोलेंगे, यवागु कहेंगे। तो ये यवागु के विषय में बताया गया। तो इसमें आपको वाटर का अमाउंट याद रखना है कि छह गुना अपन जल ले रहे हैं। फिर मांस रस कैसे बनाया जाता है, तो मांस रस के विषय में बताया गया है कि जो मांस रस होता है वो दृष्टिकारक होता है। दृष्टिकारक मतलब जो नेत्रों की जो रोशनी होती है, ठीक है, उसको बढ़ाता है, इस वजह से दृष्टिकारक बताया गया है। फिर तृप्तिकारक होता है। तृप्तिकारक मतलब जब आप खाते हो ना तो थोड़ी एक तृप्ति मिलती है ना, जब भोजन कर लेते हो तो एक थोड़ा अलग ही आनंद की प्राप्ति होती है कि हाँ आपका पेट भर गया है, ठीक है, एक संतुष्टि मिलती है, उसे अपन बोलते हैं तृप्ति। तो तृप्तिकारक भी होता है मांस रस। साथ ही साथ वृष्य और चाक्षुष्य भी होता है। तो वृष्य होता है, ठीक है, वृष्य मतलब स्पर्म काउंट को बढ़ाएगा। चाक्षुष्य मतलब यहाँ पे ऑलरेडी बोल गया है, ठीक है, कि दृष्टिकारक मतलब दृष्टि के लिए अच्छा होगा। चक्षु मतलब वही है कि नेत्र के लिए अच्छा होगा, ठीक है। फिर व्रण नाशक होता है। व्रण नाशक मतलब किसी भी प्रकार का इंजुरी वगैरह हो गया है, ठीक है, कोई जगह कट what गया है तो उसको भी क्या है जल्दी हीलिंग करता है अगर आप मांस खाते हो तो, ठीक है, तो व्रण नाशक होता है, ये यहाँ पे बताया गया। मांस को उचित जल प्रमाण में पका करके जल की मात्रा चार से आठ गुनी शेष रहने तक अपन रखेंगे। मतलब क्या करेंगे, अपन लोगों ने एक बर्तन लिया, ठीक है, अब इसमें मांस के टुकड़े अपन लोगों ने ले लिया, ठीक है, अब जितना मांस का टुकड़ा लिया उसके अनुसार अपन उचित वाटर उसमें डाल देंगे, ठीक है, और उसको पकाएंगे। कब तक पकाएंगे, जब तक चार गुना या फिर आठ गुना जो वाटर है वो शेष ना रह जाए, ठीक है, तब तक पकाना है। और उसे अपन क्या बोलेंगे, मांस रस बोलेंगे। वो जो बन जाएगा, ठीक है, उस रस को अपन मांस रस बोलेंगे। ये यहाँ पे आपका बताया गया। इसमें अपन को फोर टू एट जो गुना जब वाटर बचा है, ठीक है, तब उसको अपने को क्या है, उतारना है और उसका प्रयोग करना है, तो वो क्या है, मांस रस है। फिर बात करते हैं कृतान्य। तो कृतान्य किसको बोलते हैं? तो पकाए हुए अन्न को कृतान्य कहा जाता है। तो मतलब जो भोजन पक जाता है, ठीक है, या अन्न जो पक जाता है उसे अपन क्या बोलेंगे, कृतान्य कहेंगे। फिर यहाँ पे आपका बताया गया पिंड्याक। ये छोटे छोटे टर्मिनोलॉजीज हैं, ठीक है, इससे एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन 101% आएगा, ठीक है। तो पिंड्याक किसको बोलते हैं? तो पिंड्याक में बोला गया है कि तिल या सरसों की खली को पीस करके पिंड्याक कहते हैं। मतलब आप तिल को ले लिए या सरसों की जो कली रहती है उसको ले लिए और उसको अच्छे से पीस लिए, उसी को ही क्या बोलेंगे, पिंड्याक कहेंगे, ठीक है। उसका टर्मिनोलॉजी क्या है, पिंड्याक। अब ये क्या करता है, इसका अगर आप खाते हो तो दृष्टि दृष्टिनाशक होता है, ठीक है, तो मतलब दृष्टि को नष्ट करेगा, यानी कि नेत्रों की ज्योति को कम करेगा, दृष्टिनाशक बताया गया है। साथ ही साथ क्या है, त्रिदोष कारक, मतलब तीनों दोष जो है वात पित्त कफ, इनको बढ़ाने वाला होता है। ग्लानि कारक होता है, मतलब शरीर में क्या है, ग्लानि की उत्पत्ति करेगा और हैवीनेस लाएगा, यानी कि गुरुता को लाएगा। तो ये पिंड्याक के विषय में बताया गया है, तो इसको भी आपको याद रखना है। नाउ नेक्स्ट अपन बात करते हैं सत्तू के विषय में। तो सत्तू में बोला गया है भुने हुए जौ चावल का, सॉरी भुना हुआ जौ हो गया, ठीक है, भुना हुआ जौ हो गया। इसके अलावा चना मटर आदि से बनाए गए आटे को सत्तू कहते हैं, ठीक है। तो क्या है, भुना हुआ जौ हो गया, चना हो गया, मटर हो गया, इनसे बनाया गया जो आटा होता है उसी को ही अपन क्या कहते हैं, सत्तू कहते हैं। ये कैसा होता है, ये जो सत्तू होता है वो लघु होता है, लाइट होता है, आसानी से डाइजेस्ट हो जाएगा, तथा भूख प्यास व थकान को नष्ट करता है। तो भूख लग रहा है उसको नष्ट करेगा, प्यास लग रहा है उसको नष्ट करेगा, थकान को नष्ट करने वाला होता है। नेत्र रोग एवं व्रण के लिए हितकारी बताया गया। तो जो नेत्र रोग है, ये व्रण है, उसके लिए हितकारी होता है। सत्तू को जो है जल में घोल करके पीना चाहिए। तो सत्तू को क्या है, जो वाटर है उसमें रिजोल्व करके पीना चाहिए। सत्तू खाते समय बीच बीच में जल नहीं पीना चाहिए। तो सत्तू खाते समय बीच बीच में कभी भी जल नहीं पीना चाहिए। इसके अलावा दिन में दो बार सत्तू नहीं खाना चाहिए। देखो आप सत्तू खा रहे हो, ठीक है, तो उस दौरान आपको बीच बीच में वाटर इंटेक नहीं करना है। साथ ही साथ जो दिन में दो बार जो है वो आप लोग को नहीं खाना है, ठीक है। रात्रि में भी सत्तू का सेवन नहीं करना है, तो नाइट में भी इसका कॉन्ट्राइंडिकेशन बताया है। अधिक मात्रा में भी सत्तू को नहीं खाना है, मतलब एक्सेसिव अमाउंट में भी इसको अपन जो है नहीं ले सकते, ठीक है। तो ये सत्तू के विषय में बताए गए हैं। फिर इसके बाद में बात करते हैं पानक शीतल पेया। पानक शीतल पेया किसको बोलते हैं? तो पानक शीतल पेया के विषय में बताया गया है कि उबले हुए कच्चे आम, पकी इमली, अलास, इसके अलावा आलू बोखरा आदि खट्टे फलों के गूदों को निकाल करके नमक मिर्ची आदि के साथ पानी के मत कर, ठीक है। तो मतलब क्या किया अपन लोगों ने, जैसे अपन ने क्या किया, कच्चा आम ले लिया, ठीक है, उबल, उबला हुआ जो कच्चा आम है वो ले लिया, पकी हुई जो इमली है वो।
अलास ले लिया, ठीक है, ठीक है, ड्रग या अलास किसको बोलते हैं? तो नमक मिर्ची अपन उसमें क्या करेंगे, मिला देंगे। नमक मिर्ची मिला करके, ठीक है, उसमें बताया गया है कि नमक मिर्ची के साथ में पानी, नमक मिर्ची मिला देंगे, फिर उसमें क्या करेंगे, थोड़ा सा अपन जैसे जैसा भी आपको आवश्यकता अनुसार उसमें वाटर मिला देना। और वाटर मिलाने के बाद में जैसे कि आप दाल को क्या करते हो, ठीक है, जैसे कि आप दूध से दही बनाने के लिए उसको मथते हो ना, ठीक है, प्रॉपर आप देखे होगे मथनी रहता है उससे मथते हो, उसी टाइप से इसको भी क्या है आपको मथना है, ठीक है। तो ये बोला गया है कि आवश्यकता अनुसार अपने को मथना है। मथने के बाद में उसमें क्या है, शर्करा यानी कि शक्कर, मधु मतलब हनी, ये डाल करके वो पेय पदार्थ को पान करना चाहिए, मतलब पीना चाहिए, ठीक है। तो ये सॉरी उस पेय पदार्थ को पानक कहते हैं, ठीक है। तो उस पेय पदार्थ को जो बन जाएगा उस पेय पदार्थ को पानक कहेंगे। तो ये सभी कंटेंट बताए गए हैं, इन सभी को अपन क्या है नमक मिर्ची मिला देंगे, फिर उसमें पानी डालेंगे, फिर उसे मथनी की सहायता से मथेंगे, फिर उसमें क्या है आवश्यकता अनुसार आपको शर्करा वो मधु डाल देना है, ठीक है, यानी कि शक्कर और हनी, और उसे ही अपन क्या बोलेंगे, उस पेय पदार्थ को जो आप पी सकते हो उसी को ही पानक बोलेंगे। इसका प्रयोग कहाँ पे किया जाता है, जो पानक होता है उसका, तो इसको अपन लोग श्रम, श्रम मतलब थकावट अगर आपको उत्पन्न हुआ है तब आप पी सकते हो, ठीक है, भूख लग रहा है तब पी सकते हो, प्यास जो है इसको नष्ट करने वाला होता है, तो श्रम, भूख, प्यास इनको क्या है ये शांत करने वाला होता है, नष्ट करने वाला होता है। साथ ही साथ तृप्ति कारक होता है, मतलब अच्छा लगता है, ठीक है, मतलब एक प्रकार का संतुष्टि लाएगा, तृप्ति लाएगा। गुरुता यानी कि हैवी रहेगा, तथा मल रोधक होता है, ठीक है, तो मल को क्या है रोकने का काम करेगा। साथ ही साथ मूत्रल होता है, मतलब डायूरेटिक प्रॉपर्टी का होगा, ठीक है, अगर आप इसका पान करते हो तो ज्यादा अच्छा से मूत्र आएगा, ठीक है, और उदय बताया गया, तो ये यहाँ पे आपका बताया गया, ठीक है, तो ये आपको याद रखना है इसके बेनिफिट्स में। फिर इसके बाद में बात करते हैं किसको बोलते हैं रसाल, तो जो श्रीखंड होता है उसको बोलते हैं रसाल। तो यह जो होता है पुष्टिकारक होता है, क्या होता है, पुष्टिकारक होता है, वृष्य होता है, ठीक है। तो पुष्टिकारक मतलब जैसे कि आपके शरीर में जैसे मांस वगैरह कम है, ठीक है, या फिर आपका शरीर ग्रोथ नहीं हो रहा है प्रॉपर जो है आपके शरीर में, या फिर आप कमजोर हो, ठीक है, तो उसके शरीर को आपको क्या करेगा, प्रॉपर पुष्टि करेगा, जितना अमाउंट में रहना चाहिए उतना अमाउंट में ग्रोथ करेगा, तो वो क्या कहलाएगा, पुष्टिकारक। वृष्य मतलब स्पर्म काउंट को बढ़ाएगा, स्निग्ध मतलब लुब्रिकेशन प्रोवाइड करेगा, साथ ही साथ बलवर्धक यानी कि जो आपके शरीर का जो एनर्जी है, बल है, उसको बढ़ाएगा। और रुधिर कर होता है, रुधिर कर मतलब जैसे कि अगर ब्लड वगैरह कम हो गया है, ठीक है, तो उसको भी बढ़ाना हो, वाला होता है। कौन सा, जो रसाल, जो श्रीखंड होता है वो।
फिर बोला गया है वैश्वार। तो वैश्वार के विषय में बताया गया है कि सोठ मरीच आदि से संस्कारित कर अस्थि विहीन मांस को ही वैश्वार कहते हैं। तो क्या करेंगे अपन लोग, एक बर्तन लिए, ठीक है, अभी इस बर्तन में अपन क्या है बोनलेस जो आपका मांस वाला पीस है वो डाल दिए, ठीक है। जैसे मांस है तो उसका बोन नहीं है, बोनलेस है, ठीक है, तो उसको अपन लोगों ने डाल दिया। अब इसमें क्या है, सोठ मरीच ये भी डाल दिया, सोठ मरीच वगैरह डाल दिया, ठीक है, यानी कि शुंठी और मरीच इसको डाल दिया। अब इसको क्या है संस्कारित करके यानी कि गर्म करके अपन लोग जो बनाएंगे तो क्या है ये अस्थि रहित है, ठीक है, इसमें कोई भी बोन नहीं है, तो इसे अपन क्या बोलेंगे, वेशवार कहेंगे। तो वही चीज बोला गया, सोठ मरीच आदि से संस्कारित कर अस्थि विहीन मांस को वेशवार कहा जाता है। फिर नोट पॉइंट में यहाँ पे आपका बताया गया है कि मूंग उड़द आदि धान्यों से भी वेशवार बनाया जाता है। तो ये जरूरी नहीं है कि सोठ मरीच से ही अपन बनाएंगे, उड़द आदि जो धान्य है, ठीक है, या मूंग है, उनसे भी अपन वेशवार बना सकते हैं। वेशवार की क्वालिटी क्या होता है, तो वेशवार जो होता है ना वो स्पर्म काउंट को, सॉरी वेशवार जो होता है वो शुक्र तथा इस, यहाँ पे बताया गया शुक्रल होता है, शुक्रल होता है, स्निग्ध होता है, बल कारक होता है और पुष्टिकारक होता है। तो शुक्रल होता है, ये थोड़ा सुधार लेना, ठीक है। सुख बस लिखा है ना वो शुक्रल है, शुक्रल है, ठीक है। साथ ही साथ यानी कि स्पर्म काउंट को बनाएगा, स्निग्ध होगा, लुब्रिकेशन प्रोवाइड करेगा, बल कारक, बल कर यानी कि बल कारक, ठीक है, बल को बढ़ाएगा और पुष्टि कर, ठीक है। तो ये यहाँ पे आपका बताया गया है। फिर नेक्स्ट अपन आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं मांस वर्ग के विषय में। तो मांस वर्ग में कौन से कौन से जो जान, जानवर है उसके मांस को रखा गया है उसको अपन देख लेते हैं। जैसे कि अपन बात करें मृग, ठीक है, तो इसके अंतर्गत अंतर्गत भी क्लासीफाई किया गया है। पहला है आपका मृग वर्ग, ठीक है, तो मांस में किसका, मृग का। तो मृग के मांस के अंतर्गत जैसे हिरण हो गया, एन हो गया, ये पूरे जानवरों के नाम है, ठीक है, करंग हो गया, ऋण हो गया, ठीक है, गौ गौकर्ण हो गया। तो इसको आपको कुछ नहीं करना है, बस आपको जितने ज्यादा नाम हो सके, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि पूरे नाम याद करो, कम से कम पांच नाम भी याद रख रहे हो ना, ठीक है, क्लास के अंतर्गत तो भी चलेगा। जैसे हिरण हो गया, एण हो गया, करंग हो गया, ऋण हो गया, गौकर्ण हो गया, मृग मातृक हो गया, शशक हो गया, इसके अलावा संभ हो गया, शशक मतलब खरगोश को बोला गया, ठीक है, संबर हो गया, चारुक हो गया, सारम हो गया, इन सभी जो है टोटल कितने हैं, दस है, ठीक है, टोटल दस। इन दस मृगों के यहाँ पे आपका इन दस जो जानवर है उनको क्या है, मृग वर्ग के अंतर्गत रखा गया है, ठीक है। तो ये चीज बस याद रखना है कि इसमें से कोई भी पांच भी आप याद रखते हो और मृग वर्ग के अंतर्गत आता है, ठीक है, ये आपको याद रखते हो, ठीक है, इनके मांस के अंतर्गत मृग वर्ग का मांस आता है, तो इतना भी सफिशियंट है, ठीक है। पूरे सबको मत याद रखो, पांच बस याद रखो तो भी चलेगा, ठीक है। तो इनको क्या है अपन मृग वर्ग के अंतर्गत रखते हैं, मृग वर्ग का मांस, ठीक है। फिर बात करते हैं विष्कर। विष्कर मतलब जो आपके पक्षी वगैरह हैं उसके मोस्ट ऑफ द जो है उनको रखा गया है। जैसे कि अपन पक्षी में आ, ये बोल सकते हैं कैसे कैसे कौन से कौन से पक्षी हैं वो आप देख लो, ठीक है, जिनके मांस को अपन अधिकतर सेवन करते हैं, जैसे कि लावक पक्षी हो गया, बटेर हो गया, ठीक है, गौ, इसके अलावा गौरिया हो गया, जंगली मुर्गा हो गया, ठीक है, चटक हो गया, ये आपका चटक है, ठीक है, चखरा, चकवा, चटक भी होता है और चकवा भी होता है, ठीक है, चकवा हो गया, चौक हो गया, चौकोर हो गया, इसके अलावा बतख हो गया, ठीक है, मयूर हो गया, इनका जो होता है, इनको ये इक्कीस प्रकार के जो है इसके क्या है, विष्कर वर्ग के अंतर्गत रखा गया है, ठीक है। विष्कर मतलब ये क्या कर रहा है, एक प्रकार का जो आपके शरीर है, ठीक है, उसको क्या है, पुष्टि कर रहे हैं, ठीक है। तो ये विस्कर वर्ग के अंतर्गत ये जो पक्षी है इनके मांस को रखा गया, ये आपको याद रखना है, ठीक है। कोई भी आप एक दो तीन याद रख सकते हो, बस क्लास को याद रखना है। ये दूसरा हो गया विष्कर, ठीक है। पहला अपन लोगों ने मृग देखा था, दूसरा ये विष्कर हो गया। फिर तीसरा में आता है आपका प्रदूत। प्रदूत के अंतर्गत जैसे कि नीलकंठ हो गया, तोता हो गया, मैना हो गया, कोयला हो गया, मतलब जो अच्छा बात करते हैं, ठीक है, घोंसला अधिकतर बनाते नहीं है, ठीक है, कबूतर हो गया। तो ये जो दस प्राणी है इनको क्या है, प्रदूत वर्ग के अंतर्गत रखा गया है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। तो प्रदूत वर्ग के अंतर्गत हो गया। फिर फोर्थ में आ गया आपका बिलासा। बिलासा मतलब बिल में रहने वाले जो जंतु है, जैसे कि मेढक हो गया, ठीक है, गोह हो गया, सर्प हो गया, ठीक है। ये जो चार प्रकार के प्राणी है, ठीक है, इनको किसके अंतर्गत रखा गया है, तो आपके बिलासा यानी कि बिल में रहने वाले जंतुओं के अंतर्गत रखा गया है, ठीक है, इनके मांस के अंतर्गत आ जाएगा। फिर प्रसा वर्ग के अंतर्गत क्या आ जाएगा, तो आपका जो पालतू गाँव है, पालतू जो आपके जानवर है, जैसे कि आपका क्या हो गया, गाय हो गया, गंधा हो गया, ऊँट हो गया, घोड़ा हो गया, सिंह नहीं होगा, ठीक है, सिंह भी है बट ठीक है प्रसा वर्ग में है, बट कुछ याद रखने, इसको थोड़ा याद रखने के लिए पालतू जो जानवर है वो रहेंगे, ठीक है, सिंह हो गया, भालू हो गया, ठीक है, वानर हो गया, बिल्ली हो गया, चूहा हो गया, भेड़िया हो गया, नेवला हो गया, जितने भी जानवर है, ठीक है, लकड़बग्घा हो गया, लोमड़ी हो गया, सियार हो गया, बाज हो गया, कुत्ता हो गया, कौवा हो गया, चील हो गया। तो देखो, देखो कौवा और चील तथा गिद्ध, इनको भी आप देखोगे फॉरेन में आजकल उल्लू वगैरह हो गए, इनको भी आजकल पालतू के अंतर्गत रखे हैं, ठीक है। तो कौवा तो नहीं आएगा, बाकी को यहाँ पे आपका प्रसह जानवर के अंतर्गत आते हैं, ये बस आपको याद रखना है, ये चौबीस प्रकार के, ठीक है। तो कोई भी आप पांच दस इसको याद रखना, ये प्रसह वर्ग हो गया। फिर महामृग वर्ग, मृग वर्ग पहले था, अब महामृग वर्ग। तो महामृग वर्ग के अंतर्गत किसके मांस को रखा गया है, तो जंगल सुअर हो गया, जंगली भैंसा हो गया, बारह सिंगा हो गया, हाथी हो गया, जंगली गाय हो गया, घोड़ा हो गया, ठीक है। तो इन जो दस प्राणी है इनका जो मांस है उसको क्या है आपका महामृग वर्ग के अंतर्गत रखा गया, ठीक है। तो ज्यादा इसमें एकदम कॉन्सेप्ट में मत घुसना, ठीक है, ये जानवरों के नाम है, ठीक है, एनिमल्स के नाम है, तो इसमें आपको कुछ समझने वाली बात नहीं है, बस ये वर्ग के अंतर्गत इनको रखा गया तो रखा गया, ठीक है, इसमें कोई लॉजिक ढूंढने वाली बात नहीं है आपका, ठीक है। जहां पे आपको समझने वाला रहेगा वहां पे मैं एक्सप्लेन करता जाऊंगा। अब बात करते हैं जलचर वर्ग। जलचर वर्ग मतलब जो जल में रहने वाले जो जंतु हैं उनके विषय में बताया गया, उसे अपन क्या बोलेंगे, जलचर वर्ग के अंतर्गत रखा गया। जैसे कि हंस हो गया, सारस हो गया, बगुला हो गया, ठीक है, चकवा हो गया, इसके अलावा जल कौवा हो गया। तो ये जो ग्यारह प्राणी है उसको क्या है, जलचर, मतलब ये ये बोल सकते हैं कि आपका लैंड में भी रहते हैं, ठीक है, स्थान में मतलब पर्टिकुलरली पहाड़ वगैरह में भी रहते हैं, या फिर जमीन में भी रहते हैं और समुद्र में भी, दोनों जगह रहते हैं, तो जलचर हो गया। तो हंस, सारस, ये आप तो याद कर सकते हो। फिर मत्स्य वर्ग के अंतर्गत जो आपके मछलियां हैं उनको रखा गया है, जैसे कि रोहू हो गया, कछुआ हो गया, ठीक है, इसके अलावा घड़ियाल हो गया, ठीक है। तो मछली के जो आपके सरीसृप के अंतर्गत आ रहे हैं वो आपके आ जाएंगे, केकड़ा हो गया, सीप हो गया, ठीक है, घेंघा हो गया, इसके अलावा शंख हो गया, छोटी चमकीली मछली हो गया, विशालकाय मछली हो गया, सर्पाकार मछली हो गया, चिलचिम मछली हो गया। तो ये अट्ठारह प्रकार के जो प्राणी हैं उनको क्या है मत्स्य वर्ग के अंतर्गत यहाँ पे क्लासिफाइड किया गया है। तो ये चीज आपको याद रखना है। फिर नोट पॉइंट में याद रखना है कि इस प्रकार से आठ प्रकार के जो मांस जाति हैं वो यहाँ पे आपके बताए गए, ठीक है। तो टोटल आप देखोगे तो मांस के कितने आठ प्रकार बताए गए। फिर बोला गया है बकरी तथा भेड़, इन आठ मांस जो आप बकरी और भेड़ रखा गया है, क्योंकि महामृग वर्ग और जलचर वर्ग के जो प्राणी है उनका मांस है वो यहाँ पे आपको मिलता है। तो ये चीज को आपके यहाँ पे याद रखना है, ठीक है। तथा जांगल देश के जो मृग है, ठीक है, ये तो आप लोगों ने देख लिया, ठीक है, जांगल देश के अंतर्गत जो आपके किसके आते हैं, अनुदेश के अंतर्गत किसके आते हैं। तो इन मांस के उत्तरोक्त आठ जातियों वाले प्राणियों का मांस उत्तरोत्तर गुरु, उष्ण, स्निग्ध, मधुर, मूत्रवर्धक, शुक्रवर्धक, बलवर्धक, वातनाशक एवं कफ पित्त कारक होते हैं। तो ये चीज याद रखना है, ठीक है, कि उत्तरोत्तर ये जो आठ जातियां हैं, इसके अलावा इनका जो इन जातियों का जो प्राणियों का जो मांस वो क्या करता है, हैवी रहता है, ठीक है, डाइजेशन इसका लेट से होगा, उष्ण होगा यानी कि गर्मी लाएगा, स्निग्ध होगा यानी कि लुब्रिकेशन प्रोवाइड करेगा, मधुर होगा यानी कि मीठा होता है हल्का सा, ठीक है, मूत्रवर्धक होता है यानी कि यू, जो यूरिन है उसको बढ़ाएगा, शुक्रवर्धक यानी कि स्पर्म काउंट को भी बढ़ाएगा, बलवर्धक यानी कि बल को भी बढ़ाएगा, वात जो शरीर में वात दोष है उसको नष्ट करेगा, कफ तथा पित्त कारक हो गया यानी कि कफ और पित्त को बढ़ाएगा। तो ये यहाँ पे आपका बताया गया। फिर बकरी के मांस के गुण के विषय में बात करते हैं तो जो बकरे हैं, ठीक है, उसके विषय में बताया गया है कि यहाँ पे बकरी के मांस का प्रयोग करेंगे तो यहाँ पे बकरे का मांस ना अधिक शीतल होता है ना अधिक गुरु व स्निग्ध होता है। तो यहाँ पे ये चीज याद रखना है कि बहुत ज्यादा ये क्या है, ठंडा भी नहीं रहेगा बकरी का, बकरे का जो मांस है वो, और बहुत ज्यादा हैवी भी नहीं रहता है, ठीक है। ये क्या करता है, स्निग्धता और ना ही बहुत ज्यादा ये लुब्रिकेशन प्रोवाइड करते हैं, जिसके कारण यह किसी भी दोष को नहीं बढ़ाता। तो जिसके कारण जो बकरी का जो मांस है या बकरे का मांस है वो किसी भी दोष को नहीं बढ़ाता। मछली का जो मांस होता है वो अत्यंत कफ कारक होता है। तो जो मछली है ना उसका जो मांस होता है वो अत्यंत कफ कारक होता है, ये यहाँ पे बताया गया है। तत्काल मरे हुए जंतु का जो मांस होता है वो युवा जंतु का जो मांस है तथा शुद्ध मांस भक्ष्य मतलब यहाँ पे बोला गया है कि कौन से मांस का सेवन करना है, तो जो तुरंत मरा हुआ जंतु है, ठीक है, उसका मांस तथा जो जो युवा जंतु है उसका मांस और शुद्ध जो मांस होता है वही को अपने को सेवन करना चाहिए, उनका ही भक्षण करना चाहिए, यहाँ पे बताया गया है। तथा स्वयं मरा हुआ, ठीक है, जो एकदम पतला दुबला है, कृश है, बहुत ज्यादा मोटा है, ठीक है, या फिर किसी प्रकार का डिसीज से ग्रसित है या किसी प्रकार के पॉइजन की वजह से मरा है, ऐसे प्राणियों का मांस को अपने को सेवन नहीं करना चाहिए, ठीक है। तो ये यहाँ पे आपका बताया गया, इसको भी आपको याद रखना है। फिर बोला गया है पुरुष जाति के प्राणियों के नाभि के ऊपरी भाग का मांस गुरु होता है। तो पुरुष जाति के जो प्राणी है उसके नाभि के ऊपरी भाग का जो मांस होता है वो हैवी रहता है, गुरु होता है, जबकि स्त्री जाति के प्राणियों के नाभि के निचले भाग का जो मांस होता है वो गुरु होता है, ठीक है। तो ये निचले भाग का और ऊपर भाग का बताया गया, इसको बस ऐसे याद रखना। फिर गर्भिणी, नाभि मतलब अम्लाइकस, ठीक है, नाभि मतलब क्या होता है, अम्लाइकस। तो अम्लाइकस का ऊपर का जो मांस है वो पुरुष में यानी कि मेल में जो है गुरु है, ठीक है, और अम्लाइकस के नीचे का जो मांस है, ठीक है, वो क्या है आपका फीमेल में जो है गुरु बताया गया, हैवी होता है। फिर गर्भिणी जीवों के पू, पूरे शरीर का जो मांस होता है वो गुरु होता है, मतलब जब प्रेग्नेंट होते हैं, ठीक है, तो गर्भिणी जब है, ठीक है, कोई भी आपका जीव हो, जब वो प्रेग्नेंट है तो उसके पूरे शरीर का जो मांस होता है वो हैवी होता है, वो लगे। फिर चौपाए, चौपाए मतलब चार खुर वाले जानवर जैसे कि गाय हो गया, ठीक है, तो इनका जो, इनमें जो स्त्री जाति होता है, ठीक है, यानी कि जो गाय है उसका जो मांस होता है वो लघु होता है, ठीक है, जबकि पक्षियों में जो पुरुष जाति है, ठीक है, तो जो आपके बर्ड्स हैं उसमें जो आपके पुरुष जाति है उनका जो मांस होता है वो यहाँ पे आपका लघु होता है, ये यहाँ पे आपका बताया गया, ठीक है। फिर इसके बाद बात करते हैं शाक वर्ग के विषय में, ठीक है। तो यहाँ पे मैं इस नोट्स का पासवर्ड भी बता देता हूँ, रीजन भी यहाँ पे अपन जो है ASHTANGA HRIDAYA का सूत्र स्थान का सिक्स का सेकंड पार्ट देख रहे हैं, तो ये आपका पासवर्ड रहेगा क्या, A S six two, A S six two, ये अब इससे इसका जो है पीडीएफ खुल जाएगा। फिर बात करते हैं शाक वर्ग के विषय में। तो शाक वर्ग के अंतर्गत क्या है, चौपत्ती शाक तथा अग्निवर्धक होता है, मतलब जो चार पत्ती वाला जो शाक है उनको रखा गया। तो शाक वर्ग के अंतर्गत क्या है, शाक मतलब क्या समझ रहे हो, शाक मतलब जो भाजी वगैरह आप खाते हो, ठीक है, उनको ही रखा गया। तो शाक मतलब चार पत्ती वाले जो शाक होते हैं वो क्या करते हैं, डाइजेस्टिव फायर को बढ़ाएंगे, स्पर्म काउंट को बढ़ाते हैं, इस वजह से वृक्ष होते हैं। साथ ही साथ दुग्धिका का जो शाक होता है वो क्या है, ग्रहणी, ग्रहणी रोग में, ठीक है, जो आपका आईबीएस होता है, ग्रहणी रोग जिससे अपन कोरिलेट करते हैं, अर्श मतलब पाइल्स जो होता है, ठीक है, तो दुग्धिका नाम का जो प्लांट है तो उसका जो शाक होता है, उसका जो भाजी अपन बोल सकते हैं, वो क्या करेगा, ग्रहणी रोग तथा अर्श रोग, ठीक है, यानी कि आपका आईबीएस हो गया और अर्श, आईबीएस मतलब आईबीएस हो गया और अर्श मतलब पाइल्स, ठीक है, इन रोगों को नष्ट करने वाला होता है। साथ ही साथ जो बथुआ का जो शाक होता है वो क्या करेगा, मल को पतला करने का काम करता है, ठीक है। साथ ही साथ काकमाची यानी कि जो मकोई है उसका जो शाक होता है, उसका शाक मतलब भाजी को बोला गया, ठीक है, वो क्या करेगा, त्रिदोष को नष्ट करेगा, कुष्ठ रोगों को नष्ट करेगा, वृक्ष मतलब स्पर्म काउंट को बढ़ाएगा, रसायन मतलब इम्यूनिटी को बढ़ाएगा। जैसे कि क्या होता है, कई बार कॉन्स्टिपेशन का केस है तो मल का जो है भेदन करने का काम करेगा, तोड़ने का काम करेगा, कंठ रोगों को नष्ट करेगा, तो जो कंठ रोग है, ठीक है, उसको नष्ट करेगा। चांगेरी का जो शाक होता है वो क्या करता है, अम्ल तथा अग्नि ठीक है, तो क्या करेगा, जो चांगेरी का जो शाक होता है वो अम्ल हो गया, ठीक है, अम्ल मतलब हल्का सा अम्लीय जो रहेगा, ठीक है, अग्नि का दीपन करेगा, मतलब डाइजेस्टिव फायर को बढ़ाएगा। ग्रहणी रोग जैसे मैंने बताया आईबीएस, ठीक है, अर्श मतलब पाइल्स, वात रोग, ठीक है, और कफ रोग, इनमें पथ्यकर होता है। किसका, चांगेरी का शाक, मतलब इसका सेवन करना चाहिए, उसको ठीक करते हैं। फिर बात करते हैं पटोल आदि शाक के गुण। तो पटोल का जो शाक है, पटोल का जो आपका सब्जी होता है, भाजी होता है, वो आपका बताया गया है। इसमें आपका पटोल आदि शाक के अंतर्गत कौन से कौन से शाक को रखा गया है, तो यहाँ पे आपका रखा गया है परवल हो गया, बाकुची का पत्ता हो गया, ठीक है, फल बीज हो गया, इसके अलावा अरुषक हो गया, करेला हो गया, बैगन हो गया, पित्त फाफड़ा हो गया, ठीक है, कबीला के पत्ते हो गए, मंडूक पर्णी हो गया, ये सब चीज पढ़ोगे। इसको कब पढ़ोगे, सेकंड ईयर में पढ़ोगे, ठीक है। चिरायता हो गया, तरोई हो गया, ये अट्ठाईस प्रकार के जो आपके शाक होते हैं, इनके नाम बस अभी पढ़ना है, बाद में आप पूरा डिटेलिंग से सेकंड ईयर में पढ़ोगे द्रव्य गुण के अंतर्गत। तो ये अट्ठाईस प्रकार के जो शाक होते हैं ये कैसे होते हैं, शीत वीर्य वाले होते हैं। वीर्य कैसे होते हैं, शीत होते हैं, तथा रस में ये तिक्त होते हैं। रस में कैसे होते हैं, तिक्त होते हैं। विपाक में कैसे होते हैं, कटु होते हैं। वात कारक होते हैं, मतलब वात को बढ़ाने वाले होते हैं। साथ ही साथ कफ पित्त शामक होते हैं, तो कफ पित्त को कम करने वाले होते हैं। वह कृमि को नष्ट करने वाले होते हैं, तो कृमि जो रोग है उसको नष्ट करने वाले होते हैं। तो ये क्या है आपका पटोल के साग के गुण बताए गए। फिर बात करते हैं कुष्मांड के साग के विषय में। तो कुष्मांड के साग का जो क्वालिटीज है वो यहाँ पे आपको बताते हुए सबसे पहले तो इसके अंतर्गत कौन सा कौन सा आता है, तो कुष्मांड यानी कि पेठा हो गया, ठीक है, तुम्बू यानी कि लौकी हो गया, इसके अलावा कलिंग यानी कि तरबूज हो गया, ठीक है, खरबूज हो गया, ककड़ी हो गया, तिंडा हो गया, ये सभी क्या होते हैं, कफ और वात को बढ़ाने वाले होते हैं। तो कफ और वात कारक यानी कि कफ वात को बढ़ाने वाले होते हैं, मल का भेदन करने वाले होते हैं, मतलब वही कॉन्स्टिपेशन है क्या है, मल का जो है भेदन करेगा, उसको तोड़ करके बाहर निकालेगा। अभिसंधि मतलब कफ को बढ़ाने वाला होता है। गुरु मतलब हैवी होगा, ठीक है, डाइजेशन में पचने में लेट लगेगा। फिर रस और विपाक में कैसा होता है, मधुर होते हैं। इसके अलावा तरबूज ककड़ी जब कच्चे रहते हैं, ठीक है, तो तरबूज और ककड़ी जब कच्चे रहते हैं तब क्या करते हैं, ये पित्त को नष्ट करते हैं और इनका जो वीर्य होता है वो शीत होता है। तथा जब ये पक जाते हैं, तरबूज और ककड़ी जब पक जाते हैं तो ये क्या करेंगे, पित्त को बढ़ाएंगे और उष्ण वीर्य वाले हो जाते हैं। तो मतलब इसके जो क्वालिटी है उसमें चेंज हो जाता है। जब कच्चे रहते हैं तो पित्त को नष्ट कर रहे हैं और जब पक जा रहे हैं तो पित्त को बढ़ा रहे हैं, ठीक है। और कच्चे हैं तो वीर्य शीत है और पक जा रहे हैं तो उष्ण वीर्य हो जाता है। किसका, तरबूज ककड़ी का। साथ ही साथ रक्त कमल की नाल, सिंघाड़ा, सिंघाड़ा कशेरुक आदि जो है संग्राही गुण से युक्त होते हैं, ठीक है। साथ ही साथ शीत व गुरु गुण से युक्त होते हैं, तो शीत होगा, ठीक है, हैवीनेस लाएगा, ये यहाँ पे आपका बताया गया। तो रक्त कमल की नाल और सिंघाड़ा के विषय में बताया गया। साथ ही साथ सरसों का जो शाक होता है वो कैसा होता है, गुरु होगा, मलमूत्र को बांधने वाला होगा, ठीक है, और त्रिदोष कारक होगा। तो ये क्या है आपके सरसों के साग, सरसों की जो भाजी होती है उसकी क्वालिटीज बताई गई। फिर बात करते हैं कच्ची मूली। कच्ची मूली जो होता है वो अव्यक्त रस वाला होता है। कच्ची मूली जो रहता है, कच्चा मूली जो आप खाते हो वो अव्यक्त रस वाला होता है। किंचित वो क्या होता है, क्षार क्वालिटी का होता है। इसी वजह से आपको पता होगा रीनल स्टोन में अपन क्या कहते हैं, मूली खाने के लिए बोलते हैं, ठीक है। ये सब चीज क्यों पढ़ रहे हो, तो आपको एक डाइट भी तो पता होना चाहिए किसी पेशेंट को क्या डाइट देना है, ठीक है, तो उसके लिए ये चीज पढ़ रहे हो, ठीक है। तो क्षार युक्त होगा, त्रिदोष शामक होगा, तो त्रिदोष को नष्ट करने वाला होगा, ठीक है। इसके अलावा नष्ट नहीं करेगा, समन करेगा, कम करेगा। फिर लघु लघु होगा डाइजेशन में, ठीक है। साथ ही साथ जो गुल्म है, ठीक है, कफिंग हो गया, कास हो गया, ठीक है, गुल्म मतलब जो आपका एक प्रकार का हल्का सा आ, ये बोल सकते हैं ट्यूमर लाइक स्ट्रक्चर बन जाता है, ठीक है, शरीर में, तो उसे गुल्म बोलते हैं। कास यानी कफिंग हो गया, क्षय हो गया, ठीक है, और श्वास हो गया, ठीक है, रेस्पिरेटरी जो प्रॉब्लम है, निद्रा रोग हो गया, ठीक है, नींद से रिलेटेड समस्या, कंठ रोग, थ्रोट से रिलेटेड अगर कोई डिसीज है, नेत्र रोग यानी कि आपका आई से रिलेटेड अगर डिसीज है, ठीक है, तो इन सभी में जो कच्ची मूली जो होता है वो क्या होता है, उनको नष्ट करता है। साथ ही साथ यहाँ पे बताया गया है कि पीनस रोग यानी कि नाक से रिलेटेड अगर कोई प्रॉब्लम है, रनिंग नोज वगैरह है, तो उनको नष्ट करने वाला होता है तथा अग्नि को बढ़ाता है, ठीक है। फिर बोला गया पका हुआ जो मूली का रस होता है, यहाँ पे कच्चा मूली के विषय में बात किया, पका हुआ मूली का जो रस होता है तथा विपाक जो होता है वो कैसा होगा, कटु होगा, कटु होगा वो, ठीक है। वीर्य कैसा होगा, उष्ण होगा। पक जाने के बाद में ये क्या है, त्रिदोष को बढ़ाता है और डाइजेशन में ये गुरु होता है। साथ ही साथ सूखी मूली जो होता है वो क्या है, वात कफ को नष्ट करने वाला होता है। फिर हरा धनिया जो होता है, हरा धनिया का जो रस होता है वो कैसा होता है, तिक्त होता है, ठीक है, मधुर होगा और मूत्र को बढ़ाने वाला होगा, यानी कि मूत्रल होगा हरा धनिया। फिर बोला गया लहसुन जो होता है वो अत्यधिक तीक्ष्ण, उष्ण वीर्य तथा रस में रस व विपाक में कटु होता है। कौन सा, लहसुन। और यह जो है मल प्रवर्तक बताया गया है, ठीक है। तो ये क्या करेगा, मल को बाहर निकालने का काम करेगा। साथ ही साथ हृदय, ठीक है, केश, हृदय मतलब हार्ट, केश मतलब बाल, तथा इनके लिए और इनको क्या करेगा, मतलब इनको भी ठीक कर रखेगा। साथ ही साथ ये जो है हैवी रहता है, गुरु होता है, वृष्य होता है, ठीक है, स्पर्म काउंट को बढ़ाएगा, रुचि कारक मतलब भोजन में रुचि को बढ़ाएगा, स्निग्ध मतलब लुब्रिकेशन प्रोवाइड करेगा, दीपन मतलब वही डाइजेस्टिव फायर को बढ़ाने का काम करता है। तो ये यहाँ पे आपका बताया गया किसके विषय में, तो आपके जो लहसुन है उसकी क्वालिटीज में बताया गया। साथ ही साथ और क्या काम करेगा, तो यहाँ पे आपका बोला गया यह टूटी हुई अस्थियों को जोड़ने का, यानी कि बोन फ्रैक्चर हो गया तो उसको क्या है जोड़ने का भी काम करने वाला होता है। साथ ही साथ शरीर को बल प्रदान करते हैं। रक्त पित्त जो ब्लड से रिलेटेड डिसऑर्डर होता है, ठीक है, तो रक्त पित्त को दूषित करने वाला होता है, ठीक है, मतलब रक्त पित्त को दूषित करने वाला होता है। यह जो होता है कुष्ठ, गुल्म, अर्श, ठीक है, तो ये सारे आपके डिसीज है। कुष्ठ मतलब स्किन रिलेटेड डिसीज हो गया, गुल्म मतलब जैसे मैंने बताया ट्यूमर लाइक स्ट्रक्चर बन जाता है शरीर में, अर्श मतलब पाइल्स हो गया, प्रमेह मतलब डायबिटीज हो गया, कृमि रोग हो गया, ठीक है, स्किन से रिलेटेड डिसीज है, कफ रोग हो गया, वात रोग हो गया, हिक्का मतलब हिकअप हो गया, ठीक है, श्वास रेस्पिरेटरी रिलेटेड डिसीज हो गया, कास हो गया, ठीक है, कफिंग हो गया जिसे अपन बोलते हैं, तो इनको नष्ट करने वाला होता है। तथा रसायन मतलब इम्यूनिटी को बढ़ाने वाला होता है। तो ये यहाँ पे आपका बताया गया है। फिर बोला गया प्याज और लहसुन से कम गुणवान होता है, तो जो प्याज होता है ना उसकी क्वालिटी लहसुन से कम होता है, कम गुणवान वाला होता है एवं कफ को बढ़ाने वाला होता है। साथ ही साथ गाजर जो होता है वो कफ और वातज जो।
सॉरी आज थोड़ा सा नेटवर्क इशू है, इसी वजह से बार बार जो है रिकनेक्ट हो रहा था, ठीक है। तो यहाँ पे आपको याद रखना है कि सूरज होता है वो क्या है, अग्निदीपक एंड डाइजेस्टिव फायर को बढ़ाएगा, रुचि कारक मतलब रुचि को बढ़ाएगा भोजन में, ठीक है, कफ को नष्ट करेगा, साथ ही साथ बोला गया है कि लघु होता है, अर्श रोगियों के लिए हितकर होता है। फिर नोट पॉइंट को याद रखना है कि सभी जो शाक होते हैं, जितने भी भाजी आप प्रयोग करते हो उनमें अपन क्या यूज कर सकते हो बनाने के लिए, तो पत्र, ठीक है, यानी कि जो लीफ है उसका यूज करते हैं, पुष्प मतलब उसके फ्लावर का, फल मतलब उसका फ्रूट का, ठीक है, नाल मतलब उसका जो डंठल होता है उसका अपन प्रयोग कर सकते हैं, कंद मतलब उसका जो छोटा सा फल रहता है, ठीक है, उसे अपन क्या बोलते हैं, कंद कहते हैं, यानी मतलब नीचे वाला जो पार्ट होता है, ठीक है, उसे अपन कंद कहते हैं। जैसे मूली, मूली का क्या यूज करते हैं, कंद यूज करते हैं ना, ठीक है, तो वही है, तो कंद का जो है क्रमशः, या फिर गाजर, वो भी क्या है उसका कंद है, ठीक है, तो वो वाला पार्ट को कंद बोलते हैं। तो क्रमशः ये जो होते हैं गुरु होते हैं शाक के, ठीक है। साथ ही साथ सभी शाकों में जीवंती का जो शाक होता है, जीवंती का जो शाक होता है उसे सर्वश्रेष्ठ, तथा सरसों का जो शाक होता है उसे सबसे निकृष्ट, मतलब सबसे नीचे वाला जो कैटेगरी में अगर बात करें तो सरसों का जो सब्जी है वो आ जाएगा, और जीवंती का जो शाक होता है वो सबसे अच्छा होता है, ये यहाँ पे बताया गया है। तो इस प्रकार से यहाँ पे आपका जो है सेकंड जो पार्ट है उसको अपन यहाँ पे फिनिश करते हैं, ठीक है। जो आपका थर्ड पार्ट रहेगा उसमें अपन ये जो चैप्टर है उसको कंप्लीट कर देंगे, ठीक है। तो अभी के लिए इतना ही, ओके। आज थोड़ा सा नेटवर्क इशू ज्यादा हुआ इसके लिए सॉरी, ठीक है, क्योंकि आज थोड़ा सा बार बार रिकनेक्ट हुआ, और नेक्स्ट टाइम से मैं थोड़ा इसको ध्यान रखूंगा, ओके। तो अभी के लिए थैंक यू।